हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही कमाल के आइडियाज़ टिप्स लेकर आई हूँ जो हमारे घर के काम को बहुत ही आसान बना देंगे। ऐसे टिप्स आपने पहले कभी नहीं देखे होंगे, तो चलिए देखते हैं अमेजिंग से स्मार्ट टिप्स जिससे आपका पैसा और टाइम दोनों ही बचेंगे। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं। हमारी पहली टिप मोबाइल को लेकर है। हम कई बार बाहर जाते हैं, किचन में काम कर रहे होते हैं, हमें मोबाइल रखने की प्रॉब्लम आती है, तो क्या करें, आपके मोबाइल में कवर होता ही है, इसे निकाल लेंगे और इस तरह से एक कार्ड ले लीजिएगा जो आपके पास स्पेयर हो। इस तरह से कार्ड की हेल्प से आप मोबाइल एडजस्ट कर दीजिए, कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह से कार्ड को मोबाइल में लगा दीजिए। ये देखिए हमारा फ्री में मोबाइल होल्डर बन गया है। बड़े ही आराम से आप अपने काम के साथ साथ मोबाइल देख सकते हैं, इधर उधर कर सकते हैं, बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी आपको मोबाइल देखने में। इसी तरह से हम सीधा भी लगा सकते हैं। हमारी दूसरी टिप स्कॉच ब्राइट को लेकर है। अब यहाँ पर लिया है मैंने स्कॉच ब्राइट। इसका यूज़ कैसे होता है बर्तन साफ़ करने में, इसका और भी यूज़ कैसे हो सकता है ये देखिएगा इस वीडियो में। छोटे छोटे साबुन बच जाते हैं जिसे हम यूज़ नहीं करना चाहते, या फिर साबुन का छोटा टुकड़ा, और इन्हें स्कॉच ब्राइट के अंदर घुसा दीजिएगा, जिससे ये होगा कि वॉश बेसिन साफ़ करना हो या फिर कई जगह ऐसी होती है जिसे हम साफ़ करते हैं, इससे साबुन फिसलेगा नहीं और काम भी बहुत आसान हो जाएगा। फटाफट से इसे साफ़ कर सकते हैं और हमारे बचे हुए साबुन का भी यूज़ हो जाएगा। तो देखा आपने कितनी यूज़फुल ट्रिक है। अगर आपको मेरी ये ट्रिक अच्छी लगी तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स, हम घूमने जाते हैं बाहर और नेल पेंट तो साथ ले जाते हैं, पर कभी-कभी नेल रिमूवर भूल जाते हैं घर पर ही। आपके पास डियो या परफ्यूम तो होता ही है, कॉटन पर थोड़ा सा लगाइए और नेल पेंट साफ़ कर लीजिए, नेल रिमूवर का ही काम करेगा। नेक्स्ट हमारे पास स्टैंड तो होती हैं गर्म चीज़ रखने के लिए, पुराने हो जाते हैं, यूज़ नहीं करना चाहती, फेंकिएगा मत इसे, बहुत ही कमाल की चीज़ बन सकती है। इससे नेल पेंट ले लीजिए, इसमें लगा दीजिए, मतलब पॉलिश कर दीजिए। आप चाहे नेल पेंट की जगह पर कोई भी गोल्डन पॉलिश भी कर सकते हैं और इसे सूखने दीजिए। फिर कोई डोरी या ऊन के धागा ले लीजिए, इस तरह से बांध दीजिए कॉर्नर से और ऊपर एक नोट लगा लीजिए। कोई भी गुलदस्ता रख सकते हैं इसमें, अपना घर डेकोरेट कर सकते हैं, इस वेस्ट चीज़ से बाहर टांग सकते हैं। नेचुरल फ्लावर्स वाला पॉट भी इसमें रख सकते हैं, बहुत सुंदर दिखेगा। तो सभी पूछेंगे कैसे बनाया, तो देखा आपने कितना अच्छा लग रहा है ये फ्लावर पॉट। बाज़ार से कोई भी ऑर्गेनाइज़र लाने की ज़रूरत नहीं है।
नेक्स्ट ट्रिक डायरी पेंसिल को लेकर है। कुछ ना कुछ लिखना ही पड़ता है डायरी में, कई बार भूल जाते हैं पेंसिल कहाँ रखी थी। इस तरह से पेपर क्लिप की हेल्प से पेंसिल को डायरी के साथ अटैच कर दीजिए, मुश्किल नहीं होगी ढूंढने में। अब देखिए बिंदियों का कमाल, घर बैठे ही आप सस्ते में नेल आर्ट कर सकते हैं। छोटे छोटे बिंदियाँ लेंगे और इन्हें अपने नेल्स पर लगा लेंगे इस तरह से बीच में। अब क्या करेंगे, नेल पेंट ले लेंगे, कोई भी लगा लेंगे नेल्स पर और इन्हें सूखने दीजिएगा कम से कम आधा घंटा। पूरी तरह से नेल पेंट सूखने के बाद एक प्लकर की हेल्प से इन्हें इन बिंदियों को हटा देंगे। ये देखिए इस तरह से घर बैठे ही आप नेल आर्ट कर सकते हैं, वो भी सस्ते में। बहुत ही सुंदर दिखेंगे आपके हाथ। अगर आप डार्क नेल पेंट लगा लोगे तो और भी सुंदर लगेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट जुगाड़ की ओर। कई बार ऐसा होता है कि हमारे किचन में बर्तन बहुत ज़्यादा होते हैं और स्पेस बहुत कम होती है। हमारे पास डिस्पोजेबल इस तरह से गिलास होंगे ही। कांच के गिलास टूटे ना और जगह भी कम ले, इसके लिए एक प्लास्टिक का गिलास ले लीजिए और इसमें इस तरह से कांच के गिलास रख देंगे। फिर से प्लास्टिक का गिलास रखेंगे और फिर कांच का। तीन गिलास इस तरह से रख सकते हैं, इससे स्पेस भी बच जाएगी और कांच के गिलास भी सेफ रहेंगे। तो फ्रेंड्स, कैसे लगे मेरे छोटे छोटे tips and tricks? अगर आपको मेरे ये टिप्स थोड़े से भी अच्छे लगते हैं तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं और ये भी बताएं कि आपको कौन सा टिप ज़्यादा अच्छा लगा। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ।